तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे community pharmacy and management के question paper के बारे में तो देखें आप किसी भी university से हैं आप किसी भी बोर्ट से हैं अगर आप डिप्लोमा इन फार्मेसी final year में हैं तो ये अभी आपका एक नया subject है और इस subject का जो है वो आपको examination देना होगा क्योंकि ये subject आपका education regulation 2020 में यानि के डिप्लोमा फार्मेसी के जो आपका नया syllabus आपका PCI ने declare किया है उसमें जो है ये आपका subject दिया गया है ठीक है तो देखें जो आपका examination है वो जुलाई अगस्त में हो सकते हैं तो इसलिगे जो है वो आप अपनी तयारी करते रहे हैं और आज की वीडियो मे हम community pharmacy and management का question paper देखेंगे तो देखेंगे अगर आप question paper को download करना चाहते हैं MCQ को practice करना चाहते हैं तो अब आप play store से pharmacy point mobile application को download कर सकते हैं तो इसका जो link है वो मैंने आपको description box में दिया हुआ है तो आप pharmacy point mobile application को जरूर से जो है वो download करें ठीक है तो देखें जो आपका examination होते है वो यहाँ पर 3 घंटे का होता है maximum number जो है वो आपका question paper का वो आपका C number होता है और यहाँ पर कुछ notes वगरा जो है वो यहाँ पर लिखे गए होते हैं ठीक है तो देखें जो आपका नया सी labels है उसमें जो आपके question paper है वो आपका 3 section में आता है part A, part B और part C ठीक है तो सबसे प आप यहाँ पर विश्वास मानिए गारेंटी है कि आपकी बैक नहीं लगेगी लेकिन आपको इस question paper को तयार करना होगा ठीक है तो देखें जो आपका part A है इसमें total जो है वो आपसे 7 question पूछे जाते हैं ठीक है part A से जो है वो total आपसे 7 question पूछे जाते हैं आपको कोई जो ह है वो आपका 5 number का होता है तो part A से जो है वो आपका 30 number बन जाता है ठीक है तो जो पहला इसका question है वो है कि define community pharmacy यानि कि community pharmacy क्या है यह आपका chapter number 1 से यह सबसे important question है ठीक है और साथ में discuss about Indian scenario of community pharmacy ठीक है इंडिया में जो है वो community pharmacy की condition कैसी है scenario कैसा है उसके बारे में जो है वो different parts of prescription यानि कि जो आपका prescription होता है उसके कौन-कौन से parts होते है ठीक है उनके बारे में जो है वो यहाँ पे details से लिखना ये भी जो है वो बहुत important question है और यह question आपके exam में 100% जो है वो आएगा ठीक है तो इस तरह के जो question है वो आपसे पूछे जा सकते हैं ठीक है तो question number 1 और question number 2 के बारे में हमने discuss कर लिया है जो यहाँ पर अगला question है वो पुछा गया है आपका communication skills से तो यहाँ पर पुछा गया है कि defining communication skill यानि कि आपको communication skill को आपको परिभासित करना इसके definition लिखना है ठीक है जो इसने आगे लिखा गया है write in detail about verbal communication skill ठीक है तो verbal communication skill क्या होती है इसके advantage क क्या है, इसके disadvantage क्या है, इसके बारे में जो है, वो आपको detail से लिखना है, ठीक है, उसके बाद जो अगला question उसको देख लेते हैं कि what is patient counseling, patient counseling क्या होती है, important question है ये भी, discuss about stages of patient counseling, यानि कि जो आपका patient counseling का process होता है, इसमें कौन-कौन से stages होते हैं, उनको आपको जो है, इसके answer मे detail से लिखना है, ठीक है, जो अगला question उसको देख लेते हैं, what is medication adherence, ठीक है, medication adherence क्या होता है, discuss factors that influence non adherence, ठीक है, तो अईसे कौन-कौन से factors, region हैं, ठीक है, जिनके वाज़ा से जो है, वो हमें non-medication adherence, जो है, वो हमें देखने को मिलता है, ठीक है, जो अगले question के बात कर लेते है, what is health screening services, health screening services क्या होती है, right importance of health screening services in community pharmacy, ठीक है, तो community pharmacy में, ठीक है, health screening services का क्या importance है, इसके बारे में जो है, वो इस question के answer में लिखना, जो अगला question है, वो है कि define OTC medicines, OTC medicines क्या होती है, what are roles of pharmacists in OTC medication dispensing, तो OTC medication के dispensing में pharmacist का क्या rule हो सकता, इसके बारे में जो है, वो आपको लिखना है, ठीक है, उसके बारे चलिए जो कुछ question है, जो कि हम part B में दिया गया है, उनको हम देख लेते हैं, तो जो आपका part B है, इसमें total आप से 11 question पूछे जाते हैं, कोई जो यहाँ पे 10 question जो है, वो आपको solve करना होगा, एक question जो है, वो यहाँ पे आपका 3 number कर रहेगा, ठीक है, तो देखके जो यहाँ पे पहला question पुछा गया है, कि write a note on good pharmacy practice, ठीक है, write a note on good pharmacy practice क्या, इसके उपर आपको एक note लिखना है, जो अगला question है, वो है कि what are dispensing errors, ठीक है, इस पे भी आपको लिखना है, write a note on written communication skill, written communication skill क्या होती है, write advantages of patient counseling, patient counseling के advantages क्या होते है, what is a patient package insert, ठीक है, तो यह सारे जो question है, वो आपसे part B में पूछे गए है, तो देखिए, आप pharmacy point mobile application को आप download कर सकते हैं, और वहाँ पे आपको यह पूरा question paper देखने को मिल जाएगा, इसमें आपको 10 MCQ आपको देखने को मिल जाएगे, 10 question जो है, वो आपको fill in the blanks type के जो है, वो आपको देखने को मिलेंगे, तो वहाँ पे आपको app में question bank का आपको एक folder दीखेगा, वहाँ पे आपको यह question paper जो है, d from second year वाले section में आपको देखने को मिल जाएगा, तो दोस्तों आपको यह video कैसे लिए आप इस video को लाइक करें, साथ में जो भी आपके classmates हैं, friends हैं उनके साथ इस video को जरूर से share कर दें, तो मिलते हैं अंगली video में तब तक के लिए नमस्कार, जैहिंद